दोस्तों सैमसंग ने अपने S21 FE 5G smartphone को इंडिया में फिर से अगेन रीलॉन्च कर दिया है स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट वेरिएंट के साथ में। और बहुत ही जल्द सैमसंग अपने S23 FE को भी ग्लोबली लॉन्च करने जा रहा है। बीच में जब S22 FE series launch हुई नहीं थी तो कुछ ऐसे रूमर्स थी कि अभी 22 FE नहीं आया तो FE series अभी डेड हो जाएगी। लेकिन ऐसी कुछ बात नहीं है, अभी आपको S23 FE भी देखने मिल जाएगा। छब्बीस जुलाई दो हज़ार तेईस को सैमसंग का अनपैक इवेंट है, उस टाइम पे सैमसंग अपने फोल्ड फाइव और फ्लिप फाइव को इंट्रोड्यूस करेगा। उसी गैलेक्सी अनपैक इवेंट के अंदर सैमसंग अपना S23 FE को भी रिवील कर सकता है। अब सबसे बड़ा सवाल यह आता है कि ये जो स्मार्टफोन है S23 FE ये कौन से चिपसेट के ऊपर लॉन्च होगा? तो इसमें आपको दो चिपसेट देखने मिलेंगे, यानी कि दो आपको अलग अलग वेरिएंट देखने मिलेंगे। एक तरफ़ रहेगा स्नैपड्रैगन तो एक और रहेगा एक्सिनोस। और बात हम करें इंडिया की तो 99% चांस ये है कि इंडिया में ये एक्सिनोस वाला वेरिएंट ही लॉन्च करने वाले हैं। अगर स्नैपड्रैगन करते तो फिर बहुत ही अच्छी बात है। अब कौन कौन से आने वाले चिपसेट, तो एट जेन वन आएगा और दूसरा चिपसेट रहेगा एक्सिनोस 2200। इंडिया के बाहर एट जेन वन आ सकता है और इंडिया के अंदर आ सकता है एक्सिनोस 2200। अब ये चिपसेट कोई नया चिपसेट बिल्कुल भी नहीं है, ये चिपसेट S22 series के अंदर डाला गया था। इंडिया में जो S22 series launch हुई थी उसमें आपको एट जेन वन देखने मिला था, लेकिन इंडिया के बाहर जो वेरिएंट लॉन्च हुआ था ग्लोबली वगैरह कुछ कंट्रीज में, तो वहाँ पे आपको एक्सिनोस 2200 ये चिपसेट देखा गया था। इस चिपसेट की खास बात यह है कि इसके अंदर आपको जीपीयू मिलता है AMD का, तो ये स्पेशली गेमिंग को टारगेट करता है। तो ये चिपसेट अच्छा तो है, लेकिन कितना बेटर रहेगा, कितना ऑप्टिमाइज रहता है, क्या कुछ है, तो वो आपको इंडिया में आने के बाद में पता चलेगा। वैसे तो इसमें हीटिंग इशू आपको देखने मिलते हैं, लेकिन क्लियरली हमें पता नहीं है क्योंकि ये इंडिया के अंदर अब तक लॉन्च किया नहीं गया। तो जब इंडिया के अंदर कोई स्मार्टफोन आता है इसके ऊपर तो फिर देखते हैं कि कैसे ऑप्टिमाइज किया जाता है, क्या कुछ है, और इसमें हीटिंग इशू आते हैं नहीं आते, जो कुछ भी। तो ये चिपसेट अभी ओल्ड हो चुका है, यानी कि एकदम नया नया चिपसेट नहीं है। तो इंडिया में आपको यही चिपसेट देखने मिलेगा S23 FE के अंदर। इस फोन का लुक आपको S23 series जैसे ही देखने मिलेगा, यानी कि S23 या फिर S23 plus वगैरह। तो जो भी सैमसंग स्मार्टफोन लॉन्च कर रहा है कम बजट में या फिर महंगे बजट में, तो वो कुछ लुक ऐसे आपको देखने मिल रहा है। हाँ, उसमें चेंज ऐसे रहता है कि कोई प्लास्टिक बैग के साथ में आता है, कोई ग्लास बैग के साथ में आता है, तो थोड़ा बहुत यहाँ पे ऊपर नीचे आपको लुक देखने मिलेगा, लेकिन कंप्लीट लुक तो आपको सिमिलर रहेगा S23 जैसे ही। डिस्प्ले इसमें रहेगा 6.4 इंच का 2x dynamic AMOLED punch hole के साथ में फ्लैट डिस्प्ले रहेगा, बहुत ही कम चिन और कम बेजल्स रहने वाले, और इसमें आपको 120 ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी रहेगा। बैटरी आपको ये मिलेगी 4500 हंड्रेड एम एच की और ये फोन मैक्सिमम 25 वाट चार्जिंग को सपोर्ट करेगा। बॉक्स में आपको अगेन चार्जर नहीं मिलेगा। फोन का स्टार्टिंग वेरिएंट लॉन्च होगा आठ जीबी दो सौ छप्पन के साथ में और ये फोन एंड्रॉइड 14 के साथ में आउट ऑफ the box आ सकता है, ऐसे लीक्स एंड रूमर्स थी, लेकिन मुझे नहीं लगता कि एंड्रॉइड 14 और वन you आई सिक्स इतने जल्दी आपको इसमें आउट ऑफ the box मिलेगी, क्योंकि अब तक तो इसका बीटा वेरिएंट भी सही से टेस्ट किया नहीं गया, तो इसके स्टेबल अपडेट कहाँ से आपको इसमें मिल जाएगी। एस ट्वेंटी थ्री एफ ई मुझे लगता है कि एंड्रॉइड तेरह के साथ में आएगा, यानी कि वन you आई फाइव पॉइंट वन के साथ में आएगा, और यहाँ पे सैमसंग इसको चार साल की अपडेट भी देगा, तो ये फोन एंड्रॉइड सेवनटीन तक जाएगा। तो ऐसी कुछ कहानी रहेगी एस ट्वेंटी थ्री एफ की, जो कि इंडिया में लॉन्च होगा एक्सिनोस ट्वेंटी टू हंड्रेड के साथ में। कंफर्म नहीं है, स्नैपड्रैगन भी आ सकता है, लेकिन श्योर तो मुझे लगता है नाइन्टी नाइन परसेंट एक्सिनोस से आएगा, क्योंकि अभी S twenty one F E triple eight launch हो चुका है इस बजट में, और इसका जो प्राइस बजट रहेगा वो पचास से पचपन के आसपास रहेगा। तो ऐसे में अगर ये ट्वेंटी थ्री एफ ई लॉन्च होता है एट जेन वन के ऊपर, तो फिर ट्रिपल एट वाला वेरिएंट कौन लेगा एस ट्वेंटी वन एफ ई का, तो फिर ये कुछ बात हो जाएगी।
तो फिर इसको सब कुछ मैनेज करने के लिए ये एक्सिनोस के ऊपर लॉन्च होगा। और इस बजट में अगर आप जाते हो तो आपको एस ट्वेंटी टू प्लस भी मिल जाता है पचपन और साठ हज़ार के बीच में, पचास के आसपास मिल जाता है बीबीडी सेल में। तो ये सब कुछ बातें मैनेज करने के लिए जो है ना, देखो सैमसंग इसके साथ में एक्सिनोस ही लाएगा तो ये बात तो मुझे श्योर लग रही है। अब देखो कुछ बातें ऊपर नीचे हो सकती है स्पेक्स के मामले में, अब आने दो इसको, देखते हैं लॉन्च होने के बाद में क्या कुछ आपको मिलता है। और अगर एक्सिनोस आता है तो वो कितना बेटर ऑप्टिमाइज होता है, क्या इसमें हीटिंग इशू आते हैं नहीं आते, जो कुछ भी है देखते आने के बाद में। जैसे आता है हम इसको शायद से खरीदने की कोशिश करेंगे और आपको इसका रिव्यू वगैरह देने की कोशिश करूंगा मैं। ओके, बस इतना ही था आज के वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।